तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार नाष्टा चो खाने में तो बहुत मज़ेदार है ही लेकिन बनाने में उससे भी ज़ाधा आसान है तो ट्राई ज़रूर करें आप आज इसे इस के लिए मैंने ले लिया है एक कप सूजी आप महीन सूजी या मोटे दाने की सूजी ले सकते हैं एक कप सूजी के लिए मैंने ले लिया है आधा कप दही ध्यान रखिएगा कि दही जादा खटी नहीं होनी चाहिए अब स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देते हैं आधा टी स्पून मैंने नमक डाला है दस मिनट के लिए अब चले इसकी स्टफिंग तयार कर लेते हैं जिसके लिए दो चमच तेल डालते हैं जीरा राई डाल दीजिए और करी पत्ता करी पत्ता तो जरूर डालेगा ये तो स्वाद्में और सेहत दोनों के लिए बहुत फायदेमंद होता है एक मीडियम साइज का प्याज चौप करके मैंने डाल दिया एक से दो मिनट के लिए अब हम इसको भून लेते हैं अब हम इसमें एक से दिट चमच लहसन अद्रक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे और इने भी बोन लेंगे आप इन पेस्ट को डालने में पिल्कुल कंजूसी नहीं करिएगा ये स्वाद को और भी ज़्यादा बढ़ा देंगे अब सूखे मसाले डालते हैं जिसमें हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और नमक डालते टाइम ध्यान रखिएगा क्योंकि हमने सूजी के बैटर में भी डाला हुआ है दो आलू उबले हुए मैश करके आप इसमें मिक्स कर दीजिये और इन्हें बढ़ियां से मिक्स कर लेना है हमें अगर आपने यहां तक वीडियो देख लिया है और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करना मत बोलेगा थोड़ा सा धनिया डालके और इन्हें बढ़ियां से मिक्स करके एक साइड में अब हमें रख देना है लगबग सभी के घरों में ऐसा तो कब होगा ही जिसमें हम चाय पीते हैं तो इदे में आज हम बनाएंगे तो इसको तेल से ग्रीस कर लेना है दस मिनट बाद थोड़ा सा ये थिक हो चुका है बैटर अब हम इसमें एक चमच इनो डालेंगे और एक चमच के करीब पानी डालेंगे ताकि ये बैटर एक्टिवेट हो जाए अब आप बढ़ियां से इन्हें मिक्स कर दीजिए ताकि इनो अच्छे से मिल जाए अब इसमें थोड़ा थोड़ा बैटर डालना है ग्लास में और बैटर ऐसा ही थिक होना चाहिए आलू के मसाले को लंबा कर लीजिए और इसमें ऐसे डाल दीजिए अगर यहां पे आपका बैटर अगर पतला हो तो ये बनाना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होगा आपको ये रेसिपी बनाने में दिक्कत आ सकती है तो ध्यान रखिएगा कि बैटर पतला न हो अब ऐसे मैंने डेड़ ग्लास पानी उबाल लिया है उसमें स्टैन डाल दिया है अब हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ढखके रख देंगे और ये बहुत ही बढ़िया से कुक हो गया है तूथ पीक या चाकू से आप चेक कर सकते हैं अब चाकू में थोड़ा सा तेल या थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और इनके खिनारों को निकाल लिजिए इससे बहुत ही असानी से ये डी मोल्ड हो जाएंगे आप देख सकते हैं बहुत ही असानी से ये बाहर निकल आये हैं और देखने में कितने सुन्दर लग रहे हैं तो खाने में तो लाजवाब बना हैं ट्राई जरूर करिएगा आप इसे अपने लंच बोक्स में बच्चों की लंच बोक्स में दे सकते हैं या अगर आपके घर में महमान आये तो आप बना के ये युनीक नाश्टा जरूर दीजेगा इंप्रेस हो जाएंगे और इसे शेर करिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फै जाह अओर और धनिया की कुछ पतिया आप इसमें अच्छे से फैला देजे अब इसमें हमें इसे रोल आउट कर देया है बढ़ियां और हैल्दी बनके तयार हो गया आप कम तेल का इस्तिमाल किया है मैंने अब इन्हे कट कर लेते हैं और सर्व करते हैं आप इसे मीठी तीखी चटनी के साथ खा सकते हैं चाय के साथ ले सकते हैं और लच बॉक्स में भी ले जाना अपर देखते रहें निधिकी रसोई